जैसे को तैसा। एक समय की बात है, एक मदारी के पास एक बंदर था। उसका नाम था बजरंगी। मदारी गली गली में जाकर बंदर का खेल दिखाया करता था। वह बजरंगी से नए नए करतब करवाता था। नए नए खेल सिखाने के लिए मदारी बजरंगी से खूब मेहनत करवाता था, लेकिन बदले में उसे खाने के लिए कुछ नहीं देता था। जब मदारी खेल खत्म करके घर पहुँचता तो कुछ देर के लिए वह बजरंगी को खुला छोड़ देता था, ताकि वह इधर उधर घूमकर अपने खाने के लिए कुछ ढूंढ ले। इस तरह बजरंगी को जब तब मौका मिलता, वह लोगों के खाने पीने का सामान उठाकर भाग जाता था। कभी कभी जब खाने के लिए कुछ नहीं मिलता तो वह छत पर सूखे कपड़े उठाकर भाग जाता था। जब लोग उसे कुछ खाने के लिए देते, तभी उस सामान को छोड़ता था। अब बजरंगी को सामान चुराने की आदत पड़ गई। वह जानता था कि इसके बदले उसे खाने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा। धीरे धीरे बजरंगी ने मदारी के घर से भी सामान चुराना शुरू कर दिया। जब तक मदारी उसे खाने के लिए कुछ नहीं देता था, तब तक वह सामान नहीं छोड़ता था। कुछ समय बाद मदारी के घर एक बच्चा पैदा हुआ। एक दिन मदारी खेल दिखाकर शाम को घर लौटा और उसने बजरंगी को खुला छोड़ दिया। मदारी की पत्नी रसोई में खाना बना रही थी और बच्चा पालने में लेटा हुआ था। तभी बजरंगी घर में घुस आया। उसने इधर उधर ढूंढा, मगर उसे ऐसा कोई सामान नहीं मिला जिसे वह उठा सके। रसोई में मदारी की पत्नी थी, इसलिए वह रसोई में नहीं जा सका। तभी उसकी नज़र पालने में लेटे बच्चे पर पड़ी। उसने सोचा,
मैं इसी को उठा लेता हूँ। इसके बदले मुझे ज़रूर कुछ खाने को मिलेगा।
उसने बच्चे को उठाया और उसे लेकर छत की तरफ़ भाग गया। इतने में बच्चा ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर मदारी की पत्नी रसोई से बाहर निकली तो देखा कि बजरंगी बच्चे को उठाकर भाग रहा था। वह ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर मदारी दौड़ता हुआ आया। साथ ही आसपास के लोग भी इकट्ठे हो गए। मदारी की पत्नी ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। उसने रोते हुए कहा यह सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर तुम उसे खाना देते तो वह चोरी करना नहीं सीखता।
आज उसकी आदत हमारे बच्चे की जान लेकर रहेगी। आसपास खड़े लोगों ने भी कहा।
हाँ अगर तुम उसे पेट भरकर खाना देते तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। ये सब तुम्हारे ही कारण हुआ है।
मदारी को अपनी गलती का पता लग गया था। उसने कहा,
हाँ हाँ ये सब मेरी ही गलती है। मेरे ही कारण ये सब हुआ है।
जो हुआ सो हुआ। अब जल्दी जाओ और बच्चे को बचाने का उपाय करो। इससे पहले कि वह हमारे बच्चे को कोई नुकसान पहुँचाए। मदारी की पत्नी ने कहा। पास खड़े एक व्यक्ति ने मदारी को एक उपाय बताया। सभी ने उसके अनुसार काम किया। उन्होंने बहुत सारे केले नीचे ज़मीन पर रख दिए। इसके बाद सभी उस स्थान से दूर चले गए। छत पर बैठे बजरंगी ने जब नीचे केले देखे तो वह बच्चे को छत पर ही छोड़कर नीचे आ गया और केले खाने लगा। तभी मदारी ने छत पर जाकर बच्चे को उठाया और उसे नीचे ले आया। उसकी पत्नी ने भागकर बच्चे को गोद में लिया और उसे सीने से लगाकर प्यार करने लगी। उस दिन के बाद मदारी बजरंगी को भरपेट खाना खिलाने लगा। उसने बजरंगी के लिए अलग बर्तन रख दिए। जब कभी खाना बनता तो मदारी सबसे पहले उसे ही खाना खिलाता था। अब वह बजरंगी को बांधता भी नहीं था। बजरंगी इधर उधर घूमता था, लेकिन किसी का कोई सामान नहीं चुराता था। वह मदारी के बच्चे के साथ भी बड़े प्यार से खेलता था। शिक्षा, हम दूसरों के साथ जैसा व्यवहार करेंगे, दूसरे भी हमारे साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे।